भारत के प्रधानमंत्री क्रमबद्ध। तो दोस्तों, मैं आपके लिए एक ऐसी ट्रिक लेकर आया हूं आज जिसकी सहायता से आप भारत के सभी प्रधानमंत्री 1947 से 2020 तक के जितने भी प्रधानमंत्री रहे हैं उनके कार्यकाल के साथ में आपको एक ट्रिक से याद हो जाएंगे। तो बहुत ही अच्छी ट्रिक है दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, आपको पूरी जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं। तो दोस्तों, मेरा नाम है शिवा और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel ShivaOnlineClasses। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे Channel को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो ट्रिक क्या है दोस्तों, ये है हमारी ट्रिक। आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा दोस्तों, जवाहर भय लाल बहादुर, इंद्र बने मुरारी, तब चौधरी के चरण छू इंद्र भय राजी। ठीक है, उसके बाद में है विश्वचंद्र नरसिंह संहारे, अटल देव भय गुजराला, अटल ते मनमोहन बोले, अब की बार मोदी सरकार। तो ये है दोस्तों हमारी ट्रिक। ये एक दोहा टाइप का है, अगर आप इसको याद कर लेते हैं तो इस दोहे में भारत के सभी प्रधानमंत्रियों के नाम छिपे हुए हैं। तो चलिए दोस्तों, इस ये जो दोहा है इसमें जो ट्रिकी वर्ड हैं वो हम आपको इस वीडियो में अभी बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर दोस्तों, एक तरफ है ट्रिकी वर्ड, दूसरी तरफ है प्रधानमंत्री का नाम और तीसरी तरफ है उनका कार्यकाल। ठीक है, तो यहाँ पर आप ट्रिकी वर्ड में सबसे पहले देखेंगे जवाहर है। तो यहाँ पर है दोस्तों जवाहरलाल नेहरू। आप सभी को पता है कि भारत के प्रधानमंत्री, first prime minister of India जो थे उनका नाम था जवाहरलाल नेहरू। इनका कार्यकाल था दोस्तों 1947 से 1964 तक। ठीक है, उसके बाद में आए लाल बहादुर। तो भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे लाल बहादुर शास्त्री। ठीक है, यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, ये है ट्रिकी वर्ड, ये है प्रधानमंत्री का नाम और ये है उनका कार्यकाल। तो जब यहाँ पर है दोस्तों लाल बहादुर, तो लाल बहादुर शास्त्री इनका पूरा नाम था और 1964 से 1966 तक ये भारत के प्रधानमंत्री रहे। उसके बाद में है दोस्तों इंद्र। ठीक है, उसके बाद में आता है इंद्र। तो इंद्र के लिए आपको पता ही है दोस्तों, भारत के जो थर्ड प्रधानमंत्री थी उनका नाम था इंदिरा गांधी। ये 1966 से 1977 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। ठीक है, नेक्स्ट आता है दोस्तों मुरारी। ठीक है, तो मुरारी से यहाँ पर बनता है आपका मोरारजी देसाई। ठीक है, मोरारजी देसाई भारत के चौथे प्रधानमंत्री थे। इनका कार्यकाल 1977 से उन्नीस सौ उनासी यानी कि 1977 टू 1979 तक इनका जो है वो कार्यकाल रहा। नेक्स्ट है दोस्तों चौधरी चरण। ठीक है, तो चौधरी चरण से बनता है हमारा चौधरी चरण सिंह। ठीक है, चौधरी चरण सिंह का जो कार्यकाल था दोस्तों वो 1979 से 1980 यानी कि एक साल तक रहा। उसके बाद में दोबारा से आता है दोस्तों इंद्र, तो दोबारा से ये भारत की इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी थी, जो कि दोस्तों 1980 से उन्नीस सौ चौरासी तक ये प्रधानमंत्री रहीं। और आप सभी को पता है कि उन्नीस सौ चौरासी में इनके ही एक सुरक्षा गार्ड ने इंदिरा गांधी की हत्या कर दी थी। नेक्स्ट आता है दोस्तों राजी, ठीक है, ये ट्रिकी वर्ड है, आप इसको ध्यान से देख लीजिएगा। राजी से है दोस्तों राजीव गांधी। इंदिरा गांधी की मृत्यु के बाद में जो नेक्स्ट प्रधानमंत्री बने भारत के वो थे उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ नवासी तक, जिनका नाम था राजीव गांधी, ठीक है। उसके बाद में है दोस्तों विश्व, तो विश्व के नाम से दोस्तों है विश्व प्रताप सिंह, ठीक है। यहाँ पर है विश्वनाथ प्रताप सिंह, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो कार्यकाल रहा उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ नब्बे तक रहा, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट आता है चंद्र, तो नेक्स्ट है दोस्तों चंद्रशेखर सिंह, ठीक है। तो चंद्रशेखर सिंह भारत के प्रधानमंत्री 1990 से उन्नीस सौ इक्यानवे तक रहे। उसके बाद में नेक्स्ट वर्ड है नरसिंह, ठीक है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने रेड करके रखा हुआ है, जो भी ट्रिकी वर्ड भारत के प्रधानमंत्री के नाम में यूज हुआ है उसको भी मैंने रेड करके रखा हुआ है, जिससे आपके लिए समझने में आसानी हो। नरसिंह से बनता है दोस्तों पीवी नरसिम्हा राव और इनका कार्यकाल 1991 से 1996 तक रहा, ठीक है। उसके बाद में आते हैं दोस्तों अटल, तो अटल से है आप सभी को पता ही है अटल बिहारी वाजपेयी। और अटल बिहारी वाजपेयी के जो कार्यकाल था, फर्स्ट कार्यकाल वो ओनली तेरह दिन का था, जो 1996 से 1996 में ही खत्म हो गया। तेरह दिन के बाद इनका कार्यकाल जो है वो खत्म हो गया था। नेक्स्ट आता है दोस्तों देव, तो देव से बनता है यहाँ पर एच सी देवगौड़ा, ठीक है। एच सी देवगौड़ा भारत के एक साल प्रधानमंत्री रहे थे, इनका कार्यकाल उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे तक रहा था। नेक्स्ट आता है गुजराला, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों गुजराला से बनता है आई के गुजराल, तो आई के गुजराल भारत के प्रधानमंत्री उन्नीस सौ सत्तानवे से उन्नीस सौ अट्ठानवे तक रहे थे। उसके बाद में आता है नेक्स्ट दोस्तों अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है। ट्रिकी वर्ड है यहाँ पर अटल और इनका फुल नेम बनता है अटल से अटल बिहारी वाजपेयी। तो दोस्तों यहाँ पर अभी जो अटल बिहारी वाजपेयी सेकंड टाइम प्रधानमंत्री बने थे, तो इनकी जो सरकार रही थी वो 1998 से 2004 तक इन्होंने कार्यकाल किया था, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों भारत के जो प्रधानमंत्री थे आप सभी को पता है मनमोहन, तो मनमोहन सिंह से है मनमोहन सिंह और इनका कार्यकाल 2004 से 2014 यानी कि दो पंचवर्षीय योजना यानी कि दोस्तों 10 साल तक ये भारत के प्रधानमंत्री रहे। मनमोहन सिंह के बाद में दोस्तों जिसकी सरकार बनी वो है मोदी, तो narendra modi इनका फुल नाम है और 2014 से लेकर अभी तक 2020 तक, मतलब जो भी दिन चल रहे हैं इस समय 2014 से लेकर अब तक ये भारत के प्रधानमंत्री के पद पर आसीन है। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। एक बार मैं आपको जो ट्रिक है वो एक बार दोबारा से पढ़ के बता देता हूँ, जिससे आपको समझने में आसानी हो सके, ठीक है।
तो ये ट्रिक है दोस्तों भारत के प्रधानमंत्री क्रमबद्ध। यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि भारत के कौन से प्रधानमंत्री फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ जितने भी भारत के प्रधानमंत्री हुए हैं अभी तक, उनका कार्यकाल कब से कब तक रहा और उनको सीनियरिटी से मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। तो ये ये दोहा टाइप का मैंने आपको बनाकर प्रस्तुत किया है आपके सामने। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो इस दोहे को मैं फिर से पढ़ के आपको बता देता हूँ। ये दोहा है दोस्तों, जवाहर भय लाल बहादुर इंद्र बने मुरारी, तब चौधरी के चरण छू इंद्र भय राजी। ठीक है, नेक्स्ट लाइन आती है, विश्व चंद्र नरसिंह सहारे अटल देव भय गुजराला, अटल ते मनमोहन बोले अब की बार मोदी सरकार। तो ये अगर आप दोहा के लिए दोस्तों याद कर लेते हैं तो आपके भारत के लिए, भारत के जो प्रधानमंत्री रहे हैं अभी तक, वो आपको पूरे के पूरे याद हो जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों जो भी ट्रिकी वर्ड है उसको मैंने इनके जो प्रधानमंत्री के नाम है उसमें भी मैंने कलर कोडिंग करके आपको समझाने की कोशिश की है, जिससे आपको आसानी से समझ में आए। जैसे यहाँ पर जवाहरलाल बहादुर, इंद्र मुरारी, आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने पूरे के पूरे इनको रेड करके रखा हुआ है। इसी तरह से दोस्तों तीन स्लाइड है यहाँ पर, तीनों स्लाइडों में मैंने यहाँ पर जो भी ट्रिकी वर्ड प्रधानमंत्री के नाम के बीच में यूज हुआ है उसको मैंने रेड करके रखा हुआ है। ठीक है, उसके बाद में ये हमारी लास्ट स्लाइड है, इसमें भी आप देख सकते हैं पूरे के पूरे हमने रेड करके रखे हुए हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। और अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram Channel से आपको जुड़ना पड़ेगा। हमारे Telegram Channel का लिंक इस वीडियो के हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहां से जाके हमारे Telegram Channel से जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को दोस्तों एक एक बार शेयर अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर कर दें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। Thank you for watching.